हेलो एवरीवन, सभी को नमस्ते। सबकी होली अच्छी गई होगी और पौधों में कुछ काम करने लगे हैं आज। तो ये मेरा एक पौधा है गुड़हल का, बहुत अच्छे फूल देता है। वैसे तो मैंने इसकी हार्ड प्रूनिंग कर दी थी, लेकिन मुझे इस गमले की ज़रूरत थी बड़े वाले की। ये बीस बाईस इंची गमला है, बड़ा गमला है काफ़ी, तो मुझे ये चाहिए था, तो इसलिए मैंने ये पौधा इसमें से निकाल दिया। एक मेरा ये बोतल पाम भी, इसकी रूट बाउंड हो रही है, तो इसको भी मुझे शिफ्ट करना है। देखती हूँ इस गमले में करूँगी या दूसरे में। फ़िलहाल तो मैं इन्हें जो ये पौधा निकालना है गुड़हल का, इसको मैं एक जगह लगा के आती हूँ ताकि इसके फूल देना बरकरार रहे। और ये हमारे घर के पास में एक खाली प्लॉट पड़ा है, तो मैं उसमें इसको लेके गई हूँ। मुश्किल से मुझे आठ दस दिन इसकी देखभाल करनी पड़ेगी, फिर ये जड़ पकड़ लेगा और ये ढेर सारे फूल देगा आपके सीज़न में। जब ये फूल देगा जब भी मैं आपको दिखाऊंगी। और मेरा काम काफ़ी आसान कर दिया कुत्तों ने। कुत्तों ने यहाँ पे थोड़ा सा खोद रखा था, तो उसी गड्ढे में मैंने थोड़ा सा और खोद लिया है। और यहाँ की मट्टी इतनी पोरस है, भराव की मट्टी है एक तो, और ऊपर से इस प्लॉट में थोड़ा सा ना गोबर वगैरह डालते हैं सब, तो यहाँ की मट्टी बहुत खतीली भी है, मतलब खाद लगाने की आपको ज़रूरत नहीं। अगर आप इसमें प्लांट लगाएंगे तो बहुत अच्छा चलेगा। तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं इसे फेंकती नहीं हूँ, वहाँ लगा देती हूँ। पानी तो मैं नहीं दूँगी, कोई भी दे ही देगा, थोड़ा बहुत आंटी दे देंगी, तो इससे ही हो जाएगा, फूल सबको मिलेंगे, बहुत फ़ायदा होगा और हरियाली दिखेगी। जब गर्मी में चारों तरफ ऐसे धूप धूप दिखती है तो बड़ा बुरा लगता है, और थोड़ी बहुत हरियाली दिखती है तो बड़ा अच्छा लगता है। तो इसलिए आपके आसपास भी अगर खाली प्लॉट है तो उसमें आप प्लांट लगा सकते हैं, जैसे मैंने लगाया है। और मैंने <clears throat> आज ये लगाया है, और अगर नेक्स्ट मैं कुछ भी अगर निकालती हूँ गार्डन में से तो मैं यही लगा दूँगी, तो जिससे हरा भरा भी रहेगा और फूल भी मिलते रहेंगे। तो अभी मैंने इसको अच्छे से रोप दिया है यहाँ पे, देखते हैं कितने दिन में ये चल जाएगा। अभी तो ये मतलब जब मैंने इसकी आर्ट प्रूनिंग की थी ना, तब से बहुत अच्छी इसमें ग्रोथ होके आई थी, अच्छे से बहुत सारी ग्रोथ निकल रही है। लेकिन मुझे गमला चाहिए था तो मुझे ये निकालना पड़ा। और लास्ट ईयर इसने मुझे बहुत फूल दिए। और देखो नेबर्स भी मदद करने के लिए आ गए, शिखा पानी लेके आ गई थी कि दीदी लो पानी लगा दो, तो मैंने ये लगा दिया है और इसमें एक बाल्टी पानी दे दिया है। तो मैं इसका आपको बाद का भी व्यू दिखाऊंगी कि ये कैसा चला आठ दिन बाद का, कि इसने जड़ पकड़ी या नहीं। बहुत सारी सूट निकल रही है इसमें नई नई, तो देखते हैं। फ़िलहाल मैं वापस आ गई हूँ छत पे वो पौधा लगाने के बाद। मुझे ये अपना बोतल पाम जो है ये ठीक करना है। ये पौधा बहुत अच्छा हो रहा है, बहुत बड़ा। मैंने छोटा सा लिया था, ये दो साल से है मेरे पास। तो दो साल से मैंने दो बार, हर साल मुझे इसका गमला चेंज करना पड़ता है। पहले मैंने ये छोटे गमले में लगाया था, फिर इस वाले में लगाया। ये अट्ठारह इंच वाले गमले में है इस समय, लेकिन इसकी रूट ना चारों तरफ से निकल रही हैं, तो मुझे लगा कि गमला टूट जाए, तो उससे पहले मुझे ये काम कर लेना चाहिए, इसकी जड़ों को या तो काट दूं या इसे बड़ा गमला दूं। तो मुझे ये लगा कि अभी इसमें मट्टी है, मैं इसकी थोड़ी सी जड़ निकाल दूंगी। वैसे तो नुकसान होना नहीं चाहिए, क्योंकि अभी इस मौसम में आप अच्छे से रूट वगैरह अगर काट के लगाते हैं गमलों में पौधे को तो कोई नुकसान नहीं होता, क्योंकि इस मौसम में जड़ अच्छे से पकड़ लेता है। ये मौसम होता है ना, <coughs> फुटेज लेने का पौधों की अच्छे से ग्रोथ का। तो खाद वाद लगा के मैं इसको कर दूँगी ठीक। तो मैंने एक्स्ट्रा जड़ें निकाल दी हैं इसकी और फ़िलहाल मैं इसको इसी गमले में लगा दूँगी। बड़ा वाला गमला मैं किसी और काम में लूँगी। तो ये जो नीच की नीचे की रूट थी मैंने सारी अच्छे से काट दिया और नीचे नीचे तो आधा गमला लगभग जड़ों से ही भर रहा था, क्योंकि बड़ा पेड़ है तो जड़ें भी बड़ी हैं इसकी। तो ये मैंने एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा सारी इसकी रूट काट दिया आराम आराम से देख सकते हैं आप कितनी निकली हैं। देखो कितने, आधा गमला लगभग भर रहा था और ये मट्टी जो भी निकली है इसमें से इसमें से सारी जड़ें मैं अच्छे से निकाल दूँगी, क्योंकि अब बार बार अलग से मट्टी लाना पॉसिबल नहीं होता, तो इसी मट्टी को ठीक करना पड़ता है। तो सारे तिनके इसके निकाल के वहीं से जहाँ मैं पौधा लगा के आई हूँ ना, वहीं से मैं गोबर की खाद लेके आई हूँ, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी टाइम से गोबर डलता है तो पुरानी खाद भी मिल जाती है। तो वहाँ से ये पुरानी खाद मैं लेके आई हूँ गोबर की, जो सूखी हुई है बिल्कुल, और इसे मैं गम, इसमें मट्टी में मिला के इसी मट्टी को मैंने ठीक कर लिया है। और मट्टी मेरे गमलों में हमेशा वेल ड्रेन होती है, क्योंकि मैं इसमें रेत वगैरह ये खाद वगैरह मिला के तभी भरती हूँ। तो ये गमला मैंने अच्छे से जमा दिया है पौधा इसमें गमले में, और अब ये मट्टी मैं इसमें डाल दूँगी पूरी अच्छे से दबा दबा के। और अगर आपके पास भी कोई ऐसा पौधा है तो आप उसकी जड़ें इस तरह निकाल के उसको ठीक कर सकते हैं। और अब मैं पानी देने से पहले इसको वहाँ रखूँगी जहाँ ये रखा था छाँव में, क्योंकि अब मैं इसमें पानी देने के बाद इसको हिलाऊँगी नहीं कम से कम फिफ्टीन डेज, ताकि अगर मैं बार बार इसको हिलाती रहूँगी ना तो इसकी रूट ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएंगी। तो वहाँ रख दूँगी, रोज़ डेली पानी दूँगी अच्छे से, इसका ध्यान रखूँगी। और छाँव में एक दो घंटे की धूप ठीक है, पूरे दिन की धूप में मैं इसे नहीं रखूँगी, तो ये जड़ आराम से पकड़ लेगा। सूखता है तो भी आपको बताऊंगी और अगर हरा हो जाता है तो भी आपको बताऊंगी। तो अभी मैंने इसमें पानी दे दिया है अच्छे से, और उसके बाद मैं आपको वो वाला पेड़ भी दिखा के लाऊंगी जो मैंने लगाया था आठ दिन बाद का व्यू उसका। तो आज का वीडियो यही था। तो आज मैं आपको दिखा रही हूँ आठ दिन बाद का व्यू है। पहले पत्ते सारे गिरा दिए हैं, देखो पहले पीले पत्ते थे, अब सारे पत्ते ग्रीन आ गए हैं इस पर, तो पेड़ चल पड़ा है। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। मिलते हैं फिर, राधे राधे।